नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस कर रहे हैं एचपी में हुई जो आपकी lt tet की परीक्षा थी उसके बारे में। और इससे पहले हमने एचपी जीके वाला सेक्शन था वो कर लिया था, और साथ ही साथ जो अन्य सामान्य ज्ञान के प्रश्न पूछे गए थे उनको भी हमने डिस्कस कर लिया था। इस वाली वीडियो में हम पूरे 120 प्रश्नों को देखेंगे। इसमें कुछ एक प्रश्न ऐसे हैं दोस्तों जिनके उत्तर एग्जैक्ट मालूम नहीं है मुझे, हालांकि ये कोई ऑफिशियल आंसर की भी नहीं है, अपने हमारे निजी प्रयास हैं। जिन प्रश्नों पर हम श्योर थे कि इनके उत्तर यही हो सकते हैं वो हम आपके बीच में लेकर आए हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और देखते हैं प्रश्न संख्या एक। पहला प्रश्न है, देखिए इनमें से प्राचीनतम भाषा कौन सी है? तो ये आपकी वैदिक संस्कृत, ये इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या दो है, राजभाषा से संबंधित अनुच्छेद है, यह तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन। प्रश्न संख्या तीन है, देखिए खड़ी बोली का सर्वाधिक उपयुक्त प्राचीन नाम क्या है? तो यह आपका कौरवी, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या चार है, हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग की स्थापना एवं पुनर्स्थापना कब हुई? तो दोस्तों इसकी अगर स्थापना की बात करें वो तो उन्नीस सौ दस में हुई थी, लेकिन इसकी जो पुनर्स्थापना है वो अभी निश्चित हमें मालूम नहीं है। अगर आपको इसका उत्तर पता है तो आप वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, देखिए अनुचित मेल कौन सा है? तो अनुचित जो मेल है देखिए ये आपका अवधी और खड़ी बोली, क्योंकि जो अवधी है वो किसके अंतर्गत आती है? ये आती है आपकी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत, जबकि खड़ी बोली जो है वो आपका पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। तो इसलिए इनका जो मिलान है वो सही नहीं है, बाकी सारी सही हैं। नेक्स्ट है देखिए सम्राट अशोक के शिलालेख किस लिपि में हैं? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए यह है विकल्प नंबर सी, ब्राह्मी लिपि में। हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का प्रारंभ किसने किया? तो ये किया था विकल्प नंबर सी, देखिए गारसद तासी ने। प्रश्न संख्या आठ है, देखिए शुक्ल जी ने आधुनिक काल का क्या नाम रखा था? तो इन्होंने कहा था इसको गद्यकाल। प्रश्न संख्या नौ है, आदिकाल नामकरण किसने दिया था? तो ये दिया था हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। पृथ्वीराज रासो के रचयिता चंदबरदाई जी हैं, है ना, इसका सी होगा सही उत्तर। मैथिल कोकिल के नाम से प्रसिद्ध हैं विद्यापति। ढोला मारूरा दूहा की भाषा, तो ये है डिंगल भाषा, ठीक है। प्रश्न संख्या तेरह है, देखिए भक्तमाल किसकी रचना है या किसका ग्रंथ है? तो ये है नाभादास जी का, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या चौदह है, देखिए लोकरंजनकारी काव्य है, तो ये आपका कृष्ण काव्य, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होना चाहिए। प्रश्न संख्या पंद्रह है, देखिए आलवार संत संख्या में कितने थे? तो ये बारह थे। बिहारी कृत बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं? तो ये सात सौ तेरह हैं, लेकिन कई जगह सात सौ उन्नीस भी बताए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर सात सौ तेरह ही हैं, तो निश्चित तौर पर सात सौ तेरह ही इसका सही उत्तर होगा। शिवा बावनी काव्य किसका है? तो ये है आपका भूषण का, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए। प्रश्न संख्या अठारह है, देखिए आचार्य शुक्ल के मत से रीतिकाल की समय सीमा है, तो रीतिकालीन जो समय सीमा है देखिए सत्रह सौ से उन्नीस सौ विक्रमी संवत तक, ठीक है, तो विक्रमी संवत में ही इन्होंने माना है, इसलिए ए सही उत्तर होना चाहिए, ठीक है। प्रश्न संख्या उन्नीस है, देखिए विरह बारिश के लेखक कौन हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर सी बोधा। स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक किसे माना जाता है या कौन है? तो ये है देखिए विकल्प नंबर ए श्रीधर पाठक।
स्वर्णधुली किसकी काव्य रचना है? तो देखिए जो स्वर्णधुली काव्य रचना है ये है सुमित्रा नंदन पंत जी की, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। कल सुनना मुझे काव्य संग्रह किसका है? तो ये है सुदामा पांडे धूमिल जी का। प्रश्न संख्या तेईस है देखिए, उन्नीस सौ चौहत्तर का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये है आपका शिवमंगल सिंह सुमन, विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। प्रयोगवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था अज्ञेय जी ने। चौबीस का देखिए क्या होगा विकल्प नंबर, सॉरी प्रयोगवाद शब्द का जो प्रथम प्रयोग किया था नंद दुलारे वाजपेयी जी ने, बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या पच्चीस है देखिए, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो देखिए यह है प्रिय प्रवास, उन्नीस सौ चौदह में इसको लिखा गया था, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य। प्रश्न संख्या छब्बीस है देखिए, कामायनी के अंतिम सर्ग का नाम क्या है? तो कामायनी का जो अंतिम सर्ग है देखिए वो है आनंद, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होना चाहिए था। प्रश्न संख्या सत्ताईस है देखिए, इतिवृत्तात्मकता किस युग की विशेषता है? तो यह है आपका द्विवेदी युग, सत्ताईस का होगा विकल्प नंबर सी। द्विवेदी युग की समय सीमा क्या मानी जाती है? तो यह है देखिए विकल्प नंबर बी इसका सही होगा उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बीस तक। ठीक है, उनतीसवां प्रश्न है देखिए, सही विकल्प चुनें। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर ए, है ना, भगंदूत, चिंता, इत्यलम, कितनी नावों में कितनी बार, ये इसका सही क्रम है। प्रश्न संख्या तीस है देखिए, अर्धनारीश्वर निबंध किसका है? तो ये है विकल्प नंबर सी देखिए, दिनकर का। प्रश्न संख्या इकतीस है, शब्द स्मृति कृति के लेखक कौन है? तो ये है निर्मल वर्मा जी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भारतेंदु का प्रथम मौलिक नाटक कौन सा है? तो भारतेंदु का जो प्रथम मौलिक नाटक है देखिए, वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती। कालक्रम के अनुसार सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर ए, अंधेर नगरी, अनग, अंजना और चंद्रगुप्त। शायद सी भी हो सकता है दोस्तों, पर एग्जैक्ट मुझे जो लग रहा है वो ए होना चाहिए मेरे अनुसार। बाकी आपको अगर सही इसका उत्तर पता है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हिंदी का प्रथम रेडियो नाटक था, तो दोस्तों इसका उत्तर भी मालूम नहीं है एग्जैक्ट, इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा हूं, क्योंकि गलत उत्तर बताने से बेहतर है कि आपको उत्तर ना ही बता दिया जाए। नेक्स्ट है देखिए, तौलिया तौलिए एकांकी किसकी है? तो ये जो प्रश्न संख्या पैंतीस है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा इसका उत्तर होगा उपेंद्र नाथ अश्क, विकल्प नंबर डी। ललितादित्य उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो इसके जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए, वृंदावन लाल वर्मा। कमलेश्वर को कितने पाकिस्तान उपन्यास पर 2003 का कौन सा पुरस्कार मिला है? तो इसमें जो पुरस्कार मिला है देखिए साहित्य अकादमी पुरस्कार। ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है थर्टी एट, सही कालक्रम के अनुसार लगाना था इसको, है ना। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी, परख, सुनीता, त्यागपत्र और कल्याणी। प्रश्न संख्या उनतालीस है देखिए, निर्मल वर्मा की कवि और काला पानी कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई है? तो इसका उत्तर भी मालूम नहीं है दोस्तों, इसके लिए मैं क्षमा चाहूंगा। पद्मावत को ट्रेजेडी किसने कहा है? तो ये कहा है देखिए विजयदेव नारायण शाही ने, है ना, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट है देखिए, साहित्यालोचन किसका ग्रंथ है? तो साहित्यालोचन जो ग्रंथ है देखिए, ये आपका विकल्प नंबर सी, श्याम सुंदर दास जी का। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो ये है विकल्प नंबर बी, उदंत मार्तंड। भारतेंदु की बालाबोधनी पत्रिका का संबंध किससे था? तो ये था विकल्प नंबर डी, देखिए, बच्चों व स्त्रियों से। रस निष्पत्ति की अभिव्यक्ति परक व्याख्या करने वाले हैं, तो अभिव्यक्ति परक जो व्याख्या की है देखिए, ये की है विकल्प नंबर डी, अभिनव गुप्त ने। प्रश्न संख्या 45 है देखिए, करुण रस का स्थायी भाव क्या है? तो करुण रस का होता है आपका विकल्प नंबर बी, देखिए इसका सही उत्तर होगा शोक। ठीक है, करुण रस का मतलब है शोक। नेक्स्ट है देखिए, अलंकार सिद्धांत के प्रवर्तक कौन हैं? तो अलंकार सिद्धांत के जो प्रवर्तक हैं देखिए, ये हैं आपके भामह। सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है? सिद्धों की संख्या जो है वो है चौरासी। प्रश्न संख्या 48 है देखिए, द्विवेदी युग की प्रमुख काव्य भाषा कौन सी है? तो द्विवेदी युग की जो भाषा है वो है खड़ी बोली हिंदी। विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। उनचासवां प्रश्न है देखिए, पृथ्वीराज रासो की नायिका निम्न में से कौन सी है? तो ये है संयोगिता। ठीक है, सी इसका सही उत्तर होगा। नागमती जो पद्मावत की है। ठीक है, कबीर की वाणी, कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा है? तो ये कहा है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। किस साहित्य इतिहासकार ने आदिकाल को बीजवपन काल नाम दिया है? महावीर प्रसाद द्विवेदी इसका सही उत्तर होगा। मिश्र बंधु इनमें से कौन नहीं है? तो यह है कृष्णदेव बिहारी मिश्र, जबकि बाकी जो तीन हैं ये तीनों के तीनों मिश्र बंधुओं में शामिल हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र को नर कवि की संज्ञा किसने दी थी? तो दोस्तों इसका उत्तर भी मुझे एग्जैक्ट नहीं मालूम है। वारेन हेस्टिंग्स का सांड कहानी के लेखक कौन हैं? 54 है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, उदय प्रकाश। मुक्तिबोध की मृत्यु उपरांत सामने आई पुस्तक कौन सी है? तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए सी, ए और बी दोनों, क्योंकि उन्नीस में उनकी मृत्यु हो गई थी और उन्नीस में ही उन्होंने एक रचना इनमें से रची थी। नेक्स्ट देखिए, सुख कहानी किसकी है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, काशीनाथ सिंह। प्रश्न संख्या सत्तावन है देखिए, टिप्पणी किस पुरुष में लिखी जाती है? तो इसका उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो भी टिप्पणी होती है वो आपकी लिखी जाती है अन्य पुरुष में। प्रश्न संख्या अठावन है देखिए, हिंदी को कब राजभाषा के पद पर प्रतिष्ठित किया गया? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। प्रश्न संख्या 59 है देखिए, जो सूर हवे के ऐसी गिज्ञात काहे को है, कुछ भगवत लीला वर्णन करी सूरदास के विषय में ये किसने कहा है? तो इसका उत्तर भी एग्जैक्ट मालूम नहीं है दोस्तों। गुरु नानक देव के पिता का नाम क्या है? तो इनके पिता का नाम था कालू। ठीक है, तो यहाँ पर ए और बी में क्या है, थोड़ा सा सस्पेंस है कि कालू चंद था या कालू चरण है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए 61, आलसियों का यह मूल मंत्र किसका है? अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। तो मलूक दास इसके रचनाकार हैं। विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए। केशवदास को फुटकल कवियों में स्थान दिया है, तो ये दिया है शुक्ल जी ने, और तेरहवें नंबर पर इन्होंने इसको रखा है हिंदी साहित्य के इतिहास में फुटकल कवियों में। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, गाल बजाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो गाल बजाना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है वो होता है बढ़ चढ़कर बातें करना। 64 है देखिए, गूलर का फूल मुहावरे का अर्थ है अत्यंत दुर्लभ वस्तु। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। सारस की जोड़ी मुहावरे का अर्थ होता है, यह था आपका अंतरंग मित्र, मित्र। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए 66, ताल ठोकना मुहावरे का अर्थ है लड़ाई के लिए ललकारना। निम्न विकल्पों से शुद्ध विकल्प चुने। तुम क्यों लौट आए? विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होना चाहिए, क्योंकि तुम लौट कर वापस क्यों आए, तो लौट कर और वापस दो बार इसकी पुनरावृत्ति हो रही है, इसलिए ये सही नहीं होगा। विकल्प नंबर बी इसका सही हो सकता है। प्रश्न संख्या 68 है देखिए, निम्न विकल्पों में से शुद्ध विकल्प चुनें। तो इसका उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, वह जितना घमंडी अब है उतना तब नहीं था। स्त्रीलिंग शब्द छांटिए, तो इनमें से जो स्त्रीलिंग है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर डी अहिंसा। कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? तो जो पुल्लिंग नहीं है देखिए वो है आपका प्रदर्शनी। विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। 71 है, कौन सा शब्द देशज नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर है यह है आपका विकल्प नंबर ए दौलत। दौलत जो शब्द है देखिए ये विदेशी शब्द है। आत्मकथा अपनी खबर किसकी रचना है? तो यह है पांडे बेचन शर्मा उग्र जी की। मालती किस उपन्यास की स्त्री पात्र है? विकल्प नंबर डी देखिए सही उत्तर होगा गोदान। वेनिस का बांका पुस्तक के रचनाकार कौन हैं? तो ये है देखिए प्रश्न संख्या 74 का विकल्प नंबर सी अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। टेपचू कहानी के लेखक कौन हैं? तो ये हैं आपके उदय प्रकाश जी। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 76 है देखिए, चंद्रबरदाई को हिंदी का प्रथम महाकवि किसने कहा है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, यह खाए बेराय है वह पाए बोराय, किसका दोहा है? तो यह बिहारी का। विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। इन मुसलमानन हरिजन पे कोटिन हिंदू वारी, ये रसखान के संबंध में ये किसने कहा है? तो ये कहा था भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने। 78 का देखिए क्या होगा विकल्प नंबर बी। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज किसने कहा है? तो ये कहा है देखिए विकल्प नंबर बी विट्ठलनाथ जी ने। बिहारी का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखिए बिहारी का जो जन्म हुआ है वो हुआ है ग्वालियर में। विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या इक्यासी है, किस राजा ने भूषण को भूषण उपाधि दी? तो देखिए भूषण को जो भूषण की उपाधि दी थी ये दी थी रुद्र सोलंकी ने। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या बयासी है देखिए, घनानंद किस सम्राट के मीर मुंशी थे? मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में ये मीर मुंशी थे। तो विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। जो मृत्यु के मुख में जाने को हो तो उसे कहते हैं मुर्मुष। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, लहर का प्रकाशन तो यह है 1933। विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 85 है देखिए, उत्पत्तिवाद सिद्धांत के व्याख्याकार कौन थे? तो देखिए उत्पत्तिवाद के थे आपके भट्ट लोल्लट। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या छियासी है देखिए, लिरिकल बैलेड्स के रचयिता कौन है? तो ये विलियम वर्ड्सवर्थ हैं। तो विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 87 है देखिए, आत्मसंघर्ष का कवि किसे कहा जाता है? तो यह है गजानन माधव मुक्तिबोध, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। शबरी किसकी रचना है? तो देखिए ये है विकल्प नंबर डी नरेश मेहता की। प्रयोगवाद पर नई कविता का लेबल चिपकाने वाले समीक्षक कौन हैं? तो दोस्तों इस पर मुझे थोड़ा सा डाउट है, मुझे लग रहा है कि इसका जो सही उत्तर है वो होना चाहिए था नंद दुलारे वाजपेयी, क्योंकि इनकी जो कृति है देखिए नई कविता के नाम से इन्होंने लिखा भी है। हालांकि मैं श्योर नहीं हूँ, फिर भी अगर आपको मालूम है तो आप बता सकते हैं। श का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका जो सही उच्चारण स्थान है देखिए वो होगा मूर्धा, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। सौ का उच्चारण स्थान छांटिए, 91 है देखिए इसका दंत्य होगा, विकल्प नंबर ए। अल्प की उत्तरावस्था का सही विकल्प चुने, तो अल्प की जो उत्तरावस्था है उसका जो सही विकल्प होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर सी अल्पतर। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से अघोष महाप्राण का सही विकल्प चुनिए, तो ये है आपका विकल्प नंबर बी, ठीक है, श, श और स। छप्पन तोले का करधन किस विधा की रचना है? 94 है देखिए इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए कहानी। और 95 है रीति के फूल किस विधा की रचना है? तो यह है निबंध रामधारी सिंह दिनकर जी का। निम्न में से किस सिद्धांत का संबंध अरस्तु से नहीं है? तो अरस्तु ने जो सिद्धांत नहीं दिया है देखिए इनमें से वो है आपका विकल्प नंबर डी संप्रेषण का सिद्धांत, ये दिया था विलियम सॉरी आई ए रिचर्ड्स ने, ठीक है। चारुचंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबरतल में, किसकी पंक्ति है? तो यह जयशंकर प्रसाद जी की। निम्न में से उर्दू के प्रतिष्ठापक शायर कौन थे? तो इनमें से जो उर्दू के शायर थे देखिए वो थे लल्लू लाल, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, रामचंद्र शुक्ल ने कितनी पुस्तकों को दृष्टि में रखकर आदिकाल का नामकरण किया है? तो यह है बारह पुस्तकें, ठीक है। तुलसी गंग दुए भय सुकविन के सरदार किसकी पंक्ति है? तो यह है भिखारी दास जी की, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। श्रीधर पाठक की जो रचना नहीं है तो यह है देखिए वैदेही वनवास, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 102 है देखिए, राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त की रचना नहीं है, तो इनकी जो रचना नहीं है वो है वनाष्टक, विकल्प नंबर, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 103 है देखिए, तितली व कंकाल उपन्यासों के उपन्यासकार हैं, तो ये हैं जयशंकर प्रसाद जी। 103 का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर सी। प्रश्न संख्या 104 है देखिए, कामायनी महाकाव्य के रचनाकार कौन है? तो ये भी जयशंकर प्रसाद ही हैं। प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है सुमित्रा नंदन पंत जी को। 106वां प्रश्न है देखिए, लिली अप्सरा और चाबुक नामक रचनाओं के रचनाकार कौन है? तो ये हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। प्रश्न संख्या 107 है, महादेवी वर्मा को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो ये प्रश्न भी बहुत बार रिपीट होता रहता है, तो इसका जो सही उत्तर था देखिए ये था यामा। निमन दोहा किसने लिखा था? नहीं परागु नहीं मधुर मधु नहीं विकासु ही काल, अली कर ही सुबंदियो आगे कौन हवाल, तो यह है बिहारी की, है ना।
ये इन्होंने अपने जो राजा थे जिसके ये आश्रय में रहते थे उनको सुनाई थी। आजीवन शब्द में कौन सा समास है? तो इसमें आपका जो समास है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर डी, अव्ययीभाव समास। प्रेम की पीर के कवि माने जाते हैं घनानंद, विकल्प नंबर बीस सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 111 है देखिए, छत्रसाल दशक काव्य के कवि कौन है? तो ये हैं शिवराज भूषण, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 112 है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। विकल्प नंबर तेरह है देखिए, जिन ध्वनि चिन्हों द्वारा मानव परस्पर विचार विनिमय करता है उसको समष्टि रूप से भाषा कहते हैं, यह परिभाषा किसने दी है? देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर ए, डॉक्टर बाबूराम सक्सेना। प्रश्न संख्या 114 है देखिए, निम्नलिखित व्यंजनों में संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर बी, ठीक है, क्ष, क जमा श जमा अ, तीन वर्णों के योग से बनता है ये। प्रश्न संख्या 115 है, वो का उच्चारण स्थान क्या है? तो यह है दंतोष्ठ्य, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। इनमें से महाप्राण कौन सा है? 116 प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर डी। कारक के कितने भेद हैं? तो ये होते हैं आपके आठ, ठीक है। 117 का देखिए क्या होगा, बी सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 118 है, जिसकी लाठी उसकी भैंस में कौन सा सर्वनाम है? तो ये है आपके संबंधवाचक सर्वनाम, जिसका उसका, ठीक है, जिसकी उसकी, एक दूसरे से संबंधित है, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते थे। प्रश्न संख्या 119 देख लेते हैं देखिए, तीन दिन कुछ लोग बहुत पुस्तकें में कौन सा विशेषण है? तो देखिए इनमें जो विशेषण है वो है आपका परिमाणवाचक विशेषण, एक सौ उन्नीस सॉरी संख्यावाचक विशेषण, डी इसका सही उत्तर होगा। और आखिरी जो प्रश्न है देखिए हिंदी वाले सेक्शन का, वो है रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? तो रचना की दृष्टि से अगर क्रिया के भेदों की बात करें तो ये पांच भेद हैं, ठीक है। तो ये था इसका सही उत्तर विकल्प नंबर डी। ये थे दोस्तों पूरे के पूरे एक से लेकर के 120 तक के प्रश्न। इनमें से कुछ एक प्रश्नों के उत्तर मैं आपको नहीं बता पाया हूं, इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं और उम्मीद करता हूं कि जल्द ही आपके लिए या तो फिर मैं कमेंट सेक्शन में जाकर बता दूंगा कि इन प्रश्नों के उत्तर ये हैं, या फिर आपको मालूम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता दीजिएगा। फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।